न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद है तेरे। नमस्कार दोस्तों, खबर बहुत बड़ी है क्योंकि जब हिंडनबर्ग मामला सामने आया था तब मोदी सरकार ने कहा था कि इस मामले की जांच कराने की कोई जरूरत नहीं है। उल्टा हिंडनबर्ग रिपोर्ट हो या जॉर्ज सोरोस, दोनों पर भारतीय जनता पार्टी ने आधिकारिक तौर पर हमला बोला था, उसे देश के खिलाफ साजिश बताया था। यही नहीं, देश के विदेश मंत्री एस जयशंकर सामने आए थे और उन्होंने जॉर्ज सोरोस को एक बूढ़ा, खतरनाक और धनी व्यक्ति बताया था। मगर अब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक ऐसा आदेश आया है जो मोदी सरकार के लिए झटका है ही, और हां, उद्योगपति गौतम अडानी के लिए अच्छी खबर नहीं है। हालांकि उन्होंने इस खबर का स्वागत किया है। खबर में आपको क्या है मैं आपको बताता हूं। खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की दोहरी जांच के आदेश दिए हैं। नंबर एक, उसने अपनी एक समिति के गठन का ऐलान किया है। नंबर दो, SEBI से भी कहा है कि वो इस मामले की जांच करे। सबसे पहले मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि उसने जो अपनी समिति के जांच का आदेश दिया है, दरअसल इस समिति के प्रमुख होंगे जज Abhay Manohar Sapre. और इस समिति में जो लोग हैं वो कौन-कौन है मैं आपको बताता हूं। Mister OP Bhatt, justice Deodhar, Mr KV Kamath, Nandan Nilekani. अब मैं आपका ध्यान खींचना चाहूंगा दो लोगों की तरफ दोस्तों, एक तो केवी कामत और दूसरा नंदन नीलेकनी। कौन है नंदन नीलेकनी? नंदन नीलेकनी के बारे में कहा जाता है दोस्तों कि वो आधार कार्ड के जनक हैं, यानी मोदी सरकार के साथ बहुत करीबी से इन्होंने काम किया है। क्या उन्हें इस समिति में होना चाहिए? इस सवाल का जवाब मैं चाहूंगा मेरे दर्शक दें। नंबर एक। नंबर दो, केवी कामत। कौन है केवी कामत दोस्तों? केवी कामत हैं आईसीआईसीआई बैंक के प्रमुख, और मैं आपको इनका एक बयान दिखाना चाहता हूं जो आपकी स्क्रीन पर है। इन्होंने कहा था Gujarat development model worth replicating. उन्होंने कहा था कि जो डेवलपमेंट मॉडल गुजरात का है उसे पूरे देश को अपनाना चाहिए। यह केवी कामत साहब ने कहा था, यानी गुजरात मॉडल के बहुत बड़े फैन बताए जाते हैं। अब यह महज सवाल है, मैं ये नहीं कह रहा हूं और मैं किसी भी कीमत पर उनकी निष्पक्षता पर सवाल नहीं उठा रहा हूं, मगर जब आप इस तरह के बयानात दें तो स्वाभाविक सी बात है उस पर कुछ लोग सवाल उठा सकते हैं। बात यहां नहीं रुकती दोस्तों, मैं आपको यह भी बतला दूं कि SEBI भी इसकी जांच करेगी। हालांकि कुछ मीडिया रिपोर्ट सामने उभर कर आ रही हैं कि SEBI ने अब तक अडानी मामले की जो जांच की है उसमें उन्हें कुछ भी गलत नहीं मिला है, मगर सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि SEBI अब इस मामले की जांच करेगी और दो महीने के अंदर उन्हें रिपोर्ट देनी है। यही नहीं, यह भी कहा गया है कि सिक्योरिटी कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन रूल्स का रूल नंबर 19 गौर कीजिए इस पर, सिक्योरिटी कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन रूल्स का रूल नंबर 19, क्या इस रूल नंबर 19 का उल्लंघन हुआ है? क्या शेयर मार्केट में जो स्टॉक्स की कीमत है उसमें किसी तरह का गड़बड़ झाला हुआ है? क्या उसमें किसी तरह की जो है हेरफेर हुई है? तो SEBI इस निगाह से इस मामले की जांच करेगा। मैं आपको बतला दूं, गौतम अडानी ने औपचारिक तौर पर इस जांच का स्वागत किया है। वो क्या कह रहे हैं मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। The Adani Group welcomes the order of the Honorable Supreme Court. It will bring finality in a time-bound manner. Truth will prevail. अडानी यहां पर क्या कह रहे हैं हिंदी में आपको बता दूं, Adani Group ने सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश का स्वागत किया है और उन्होंने यह भी कहा है कि सच की जीत होगी, ट्रूथ will prevail. मगर आपको इस बात पर गौर करना पड़ेगा कि सुप्रीम कोर्ट ने आज जो यह आदेश सुनाया है, इससे पहले क्या हो रहा था? सबसे पहले मोदी सरकार इस मामले की जांच भी नहीं बिठाना चाहती। Congress लगातार कह रही है दोस्तों कि इस मामले पर संसद के अंदर ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी का गठन हो जो इस मामले की जांच करे। यह मुद्दा लगातार Rahul Gandhi उठा रहे हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे उठा रहे हैं। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने इस मुद्दे पर टिप्पणी करना तो दूर, खामोशी अख्तियार की हुई है। बड़ा प्रश्न, इस देश का एक लंबा इतिहास रहा है अस्सी के दशक से कि जो मुद्दे विवादास्पद रहते हैं, जिस मुद्दे पर विवाद पैदा होता है, उसकी जांच जेपीसी द्वारा कराई जाती है, चाहे वो टू जी मामला हो या कोई अन्य मामला। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, ऐसे में अडानी मामले के बारे में हिंडेनबर्ग रिपोर्ट के बाद जो बातें सामने उभर कर आई हैं, इस मामले की जांच करने से मोदी सरकार क्यों कतरा रही है? खासकर अब जबकि सुप्रीम कोर्ट इस मामले की दोहरी जांच के आदेश दे दिया है। एक उसने खुद अपनी एक समिति बनाई है, दूसरा SEBI जो है वो भी इस मामले की जांच करेगा। तो ऐसे में जेपीसी की जांच से शर्माना क्यों? मैं आपको बतलाना चाहूंगा दोस्तों कि हिंडेनबर्ग रिपोर्ट जब सामने आई थी तो उन्होंने कई दावे किए थे। उन्होंने सबसे बड़ा जो दावा किया था कि किस तरह से स्टॉक मार्केट्स की कीमत में नकली तरीके से, कृत्रिम तरीके से जो है वो जोर लगाया गया, गड़बड़ झाला हुआ। यही नहीं, गौतम अडानी के भाई विनोद अडानी पर सवाल कि वो विदेशी जमीन पर फर्जी शेल कंपनियों के मालिक हैं और उसके जरिए स्टॉक बाजार में भी हेरफेर चल रहा था।
और मैं आपको बता दूँ, अल जजीरा की एक और रिपोर्ट आई है जो बहुत शॉकिंग है और इसकी कोई चर्चा नहीं कर रहा है। याद कीजिए दोस्तों, कोयला घोटाला। याद कीजिए दोस्तों 2014 का सुप्रीम कोर्ट का फैसला। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में 204 कोयला ब्लॉक्स के आवंटन को रद्द कर दिया था, क्योंकि बकौल सुप्रीम कोर्ट इस पूरी प्रक्रिया में पारदर्शिता नहीं थी। मगर क्या आप जानते हैं, अल जजीरा की यह जो रिपोर्ट आई है इसके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद मोदी सरकार ने दिशा निर्देशों में ट्वीक किया, बदलाव लाए। उसके बाद उन्होंने दो Coal ब्लॉक्स, एक पीईकेबी Coal ब्लॉक और एक पारसा Coal ब्लॉक दोबारा गौतम अडानी को दे दिया 2014 के बाद 2015 के आसपास। यही नहीं दोस्तों, रिपोर्टर्स कलेक्टिव की इस रिपोर्ट में जो कि अल जजीरा में आई है, मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि मार्च 2020 में प्रधानमंत्री कार्यालय ने आंतरिक तौर पर इस बात को माना कि इसमें जो प्रक्रिया को फॉलो किया गया है, जिस प्रोसेस को फॉलो किया गया है, वो इनअप्रोप्रिएट है, गैर वाजिब है, सही नहीं है। मैं कोट करना चाहूंगा, क्या कहती है report? The Prime Minister's office internally admits that the appointment of the MDOs before the allotment of the mineral blocks was inappropriate. MDO क्या होता है दोस्तों? माइन डेवलपर एंड ऑपरेटर, जो कि गौतम अडानी कंपनी थी। तो यह अल जजीरा की रिपोर्ट थी। यानी कि जिस कोयला घोटाला को लेकर प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Congress पर छप्पर फाड़ हमला किया, सुप्रीम कोर्ट की आदेश की धज्जियां उड़ाते हुए Adani Group को पीईकेबी ब्लॉक और पारसा Coal ब्लॉक दोबारा दे दिया गया, ऐसा यह रिपोर्ट दावा कर रही है। याद कीजिए कोयला घोटाले को लेकर किस तरह से प्रधानमंत्री Narendra Modi ने हमला बोला था। याद कीजिए उनके शब्द कि कोयला घोटाले ने पूरे देश को काला कर दिया है। एआईसीसी, Congress एआईसीसी है ना, तो प्रधानमंत्री Narendra Modi ने हमला बोलते हुए यह भी कहा था 2013 में कि एआईसीसी दरअसल ऑल इंडिया Coal Congress है। और अल जजीरा की इस रिपोर्ट के मुताबिक प्रधानमंत्री क्या करते हैं? सुप्रीम कोर्ट के दिशा निर्देशों की धज्जियां उड़ाते हुए दो Coal ब्लॉक्स गौतम अडानी को दे देते हैं। इसलिए बहुत जरूरी हो जाता है कि इस मामले की समग्र जांच हो। हिंडेनबर्ग रिपोर्ट या जॉर्ज सोरोस को भारत विरोधी बताना बहुत आसान है, उन्हें बूढ़ा, खतरनाक, इन तमाम शब्दों से नवाजना बहुत आसान है, क्योंकि तब आप विदेश मंत्री नहीं रह जाते हैं, तब आप डिप्लोमेट नहीं रह जाते हैं, आप एक ट्रोल, एक रोजमर्रा का BJP ट्रोल बनकर रह जाते हैं और उसके अलावा कुछ नहीं मिस्टर जयशंकर। इसलिए बहुत जरूरी हो जाता है कि पूरी पारदर्शिता से इस मामले की जांच हो।
यह ज़िम्मेदारी देश के प्रति है। इसलिए हिंडेनबर्ग रिपोर्ट जो सवाल उठा रही है और उसका नतीजा हम स्टॉक मार्केट में रोज देख रहे हैं। रोज अडानी की जो तमाम कंपनियाँ हैं वो रेड में हैं, लगातार उनके स्टॉक्स गिर रहे हैं। जो आशंकाएँ हिंडेनबर्ग रिपोर्ट ने जतलाई थी वो धीरे धीरे कम से कम स्टॉक मार्केट में दिखाई दे रही हैं। मैं नहीं भूला हूँ, जब यह रिपोर्ट सबसे पहले आई थी हिंडेनबर्ग रिपोर्ट, तब अडानी के सीएफओ भारतीय तिरंगे के शरण में आकर बयान दे रहे थे कि यह भारत पर हमला है। यानी कि बिल्कुल उसी अंदाजे बयां का इस्तेमाल, जिस अंदाजे बयां का इस्तेमाल जो है वो BJP करती है जब प्रधानमंत्री मोदी पर हमला होता है। मैं ये बात समझ सकता हूँ कि गौतम अडानी प्रधानमंत्री Narendra Modi के परम मित्र हैं, मगर इसका अर्थ यह कतई नहीं कि जब आप पर सवाल हो तब आप देशभक्ति का सहारा लें, जो सरासर गलत है। इसलिए आज मुझे लगता है सुप्रीम कोर्ट का यह आदेश ऐतिहासिक है, मगर मैं उम्मीद करता हूँ कि इसकी जाँच निष्पक्षता से होगी। खासकर सुप्रीम कोर्ट की जो अपनी समिति है वो निष्पक्षता से जाँच करेगा। SEBI जिस पर सरकार का कंट्रोल है उसके बारे में मैं कुछ कह नहीं सकता हूँ, मगर जिस तरह से यह मामला विवादों से घिरा हुआ है, जिस तरह से प्रधानमंत्री इस बात पर पूरी तरह से खामोश हैं, जी हाँ, ये ना बोलें, राज्यसभा लोकसभा दोनों जगह प्रधानमंत्री ने ऐतिहासिक भाषण दिया था, मगर हुआ क्या? प्रधानमंत्री ने एक बार भी गौतम अडानी शब्द का जिक्र नहीं किया। अब जबकि सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की जाँच के आदेश दे दिए हैं, तो मैं उम्मीद करता हूँ दो चीजें होंगी। पहली चीज, प्रधानमंत्री इस पर अपनी चुप्पी तोड़ेंगे। दूसरी चीज, इस मुद्दे पर संसदीय जेपीसी का गठन होगा और मामला जो है अपने अंत तक पहुंचेगा। Abhisar शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।